एक न्यू रेसिपी के साथ आप सबको वेलकम करती हूँ। आज हम बनाएंगे जी most demanding and most popular dhaba style dal mash की रेसिपी। आज हम माश की दाल को प्रेशर कुकर के अंदर बनाएंगे, जो कि बहुत ही झटपट से और सिर्फ और सिर्फ तीन मिनट के अंदर बनाकर तैयार कर लेंगे। आज जो मैं आपको रेसिपी देने वाली हूँ, इसको बनाने के बाद आप बाहर की दाल को हमेशा के लिए भूल जाएंगे, तो इसके लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा। तो चलिए फिर जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam O Alikum, welcome to blue pan kitchen. तो ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार सी माश की दाल बनाने के लिए सबसे पहले तो मैंने एक बाउल के अंदर डेढ़ कप माश की दाल ली है। अब इसके अंदर हम पानी डालेंगे, अच्छे से हिला लेंगे और चार से पाँच पानी से अच्छे से हमने दाल को धो लेना है और धोने के बाद हमने इसको रख देना है। कोई भिगोना विगोना नहीं है बहुत ज़्यादा दाल को, बस हमने इसको धोना है। और अब हम एक प्रेशर कुकर के अंदर क्वार्टर कप ऑयल ले लेंगे। ऑयल गर्म हो जाए तो इसके अंदर दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज डाल दिए हैं, जिनको मैंने बारीक कट कर लिया था। और अब हमने प्याज को फ्राई करना है। हमने बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना, हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए तो इसके अंदर डालेंगे हम फ्रेश कुटा हुआ लहसुन अदरक का पेस्ट, जो मैंने वन एंड हाफ टेबल स्पून लिया है। माश की दाल जो होती है वो बादी होती है, इसलिए इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट ज़्यादा मिकदार में डलता है। तो अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे ताकि लहसुन अदरक का कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे देखिए कि लहसुन अदरक भी अच्छे से फ्राई हो चुका है और साथ में प्याज जो है वो भी काफ़ी गोल्डन हो चुका है। तो अब इसके अंदर हम बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे, जो मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। मिक्स कर लेंगे और टमाटर को भी हमने इनके साथ ही भून लेना है। दो से तीन टेबल स्पून के करीब पानी शामिल करेंगे, इससे टमाटर जो है काफ़ी जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। साथ ही इसके स्पाइसेस डाल देंगे। वन एंड हाफ टी स्पून इसके अंदर जाएगा नमक, हाफ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च। मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे तमाम मसालों को भी टमाटर और प्याज के साथ ही। बहुत ही जल्दी से ये दाल बनकर तैयार हो जाती है, बस मसाला भूनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। दो से तीन टेबल स्पून पानी इसके अंदर मज़ीद शामिल करेंगे ताकि मसाला जो है वो जले नहीं। मिक्स करेंगे और साथ ही टमाटर भी इसके बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। टमाटर को स्पून के साथ हल्का हल्का सा मैश करते जाएंगे। अब इसके अंदर डालेंगे वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा powder, half teaspoon black pepper powder, तीन से चार बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें डाल के इन तमाम चीज़ों को भी अच्छे से भून लेंगे। अगर यहाँ पे आपको मज़ीद पानी की ज़रूरत पड़े तो आप डाल सकते हैं। हल्का हल्का सा टमाटर को भी साथ में मैश करते जाएंगे। जब मसाला अच्छे से भुन जाए, ऑयल सेपरेट हो जाए, तो इसके अंदर हमने पहले से धो के और भिगो के रखी हुई दाल जो है वो डाल देंगे।
फ्लेम को यहाँ पे लो टू मीडियम कर देंगे और अब हमने दाल की भुनाई करनी है। दाल की भुनाई करना यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तकरीबन दो से तीन मिनट तक हमने दाल को अच्छे से भून लेना है ताकि इसकी मखसूस स्मेल जो होती है वो ख़त्म हो जाए। जब दाल अच्छे से भुन जाए, ऑयल सेपरेट होने लगे, तब हम इसके अंदर पानी डालेंगे। तो दाल के अंदर हमने पानी जो है वो अढ़ाई कप डालना है। जिस कप से हमने मेजर करके दाल ली है ना, उसी कप से मेजर करके हमने अढ़ाई कप पानी डाल देना है। यहाँ पे दाल को हमने बहुत ज़्यादा देर तो नहीं पकाना, लेकिन दाल जो है वो थोड़ी फूलती है, तो इसलिए हमने पानी इतना ही इसके अंदर डालना है। वन टेबल स्पून इसके अंदर हाथ से क्रश करके कसूरी मेथी डाल देंगे। दो सब्ज़ मिर्चों को कट लगा के वो भी हमने इसके अंदर डाल दिए हैं। अब हमने प्रेशर लगा के इसको बंद कर देना है। फ्लेम को यहाँ पे मीडियम टू हाई कर देंगे और जब विसल बोले उसके बाद तीन मिनट तक हम इसको कुक करना है। तीन मिनट के बाद हमने फ्लेम ऑफ कर देनी है और इसकी जो गैस है वो ख़ुद से रिमूव होने देनी है। इसके बाद हमने ये ढक्कन हटाया है तो आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं। अभी मैं आपको चेक करवाती हूँ। तो ये देखिए हमारी दाल जो है बहुत अच्छे तरीके से गल चुकी है और बहुत ही ज़्यादा खिली खिली बनी है। अगर आपको इसको ज़्यादा टाइम लगाएंगे तो दाल आपकी घुल जाएगी, जो कि बिल्कुल भी खाने में टेस्टी नहीं लगती। अब एंड पे इसके अंदर डालेंगे खुशबू के लिए गरम मसाला, सब्ज़ धनिया, सब्ज़ मिर्चें और जुलियन कटी हुई अदरक डाल के मिक्स करेंगे और अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये दाल माश बाज़ार वाली दाल माश से कई गुना मज़ेदार बनकर तैयार होती है और कितनी जल्दी और झटपट से हमने ये तैयार कर ली है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही मज़े मज़े की रेसिपीज़ आप तक पहुंचती रहें।